आज जहां देश भर में पुलिस जनता को घर से बाहर ना निकलने के लिए कड़े कदम उठा रही है कई लाटी बरसाई जा रही हैं तो कई लोगों को मुर्गा बनाने के समचार आ रहे हैं वही संबल में पुलिस ने घर से बाहर ना निकलने के लिए जिला की जनता से हाथ जोड़ अपील की है जिसमें गली महुलों में घूमकर जनता से हाथ जोड़ कर जिले के एसपी घर से बाहर ना निकलने की अपील करके जनता को घर के अंदर रेकर अपने को स्रस्ते रखने की अपील कर रहे हैं संबल के एसपी यमना पैशाद ने आज जिले की जनता से हाथ जोड़ कर अपील की और अनुरोथ के कि कोई भी जन घर से बाहर ना निकले साथी उन्होंने गली गली महले महले घुम कर अपनी किसी भी समस्या को पुलिस को अवगत कराने की अपील की साथी जिले की जनता से हाथ जोड़ कर अपील की कि वो अपनी वदेश की भलाई के लिए घर से बाहर किसी भी हालात में ना निकले उन्होंने बताया कि जिले में किसी भी हालात में जमाखोरी नहीं करने दी जाएगी हमारी टीम लगई हुई है यदि कोई भी दुकांदार बनागर कारेवाही की है अपतकाल हमारे अमर्जनसी नमबरों पर हमारे जो कंट्रोल रूम चल रहा है उसके नमबरों पर फोन करें और बताएं किरिप्या करके अपने अपने घरों में रहें अनावस्य ग्रूप से बाहर नहीं निकलें कोई भी सुबिधा चाहिए आपको आप हमें सूचित करें ह अपके घर तक उस सुब्धाएं पहुचाएंगे लेकिन आप अपने बाहर मत निकलिए आपका जीवन अमूल है उस जीवन को बचाने के लिए ये कठीन समय है इसमें सभी को मिल करके सहभागी करनी पड़ेगी और सभी लोग मिल करके इससे लड़ाई करेंगे तभी इससे मुक्ती मिलेगी तो हमें आपका साथ जरूरी है आवश्यक है करिपया करके सभी लोग अपने अपने घरों में रहें ये आखवान किया गया है तो इससे कोई दुकानदार ऐसे हैं जो दस रुपे इस पंदार उपर में बेच रहे हैं उनके खिलाब कारवाई की जा रही है जब भी किया जाएगा उनका सारा माल जब भी किया जाएगा अभी दो मुकदमे लिखे गए हैं इसके लिए तायमिंग निर्धारित की गई है और मेडिकल क्योवले मरजसी दुकाने खुली है बागे कोई दुकान खुली नहीं है तो उसके लिए रिगुलर बैसिस पर मॉ प्रवाइरस को हराना है तो हमें उसके साथ एक जुटा दिखानी पड़ेगी मिल जूल करके ही ये लड़ाई लड़ी जा सकती है आपका जीवन हमारे लिए अमूल है उस आपके जीवन को बचाने के लिए हमें ये कदम उठाना पड़ रहा है हम निकले हैं आपके जीवन को बचाने के लिए इसमें हमारा साथ दीजिए सायोग कीजिए